हे गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope you are doing well. I am Sandeep, welcome to CC circle. तो हम, हम लोग डिस्कस कर रहे थे यूपीएससी 2020 टेस्ट सीरीज और ये Vision IAS की टेस्ट सीरीज है, टेस्ट नंबर 2991, ठीक है। और अगर नंबर के हिसाब से देखें तो 29 टेस्ट सीरीज नंबर है, 28 तक हम लोगों ने सॉल्व कर लिए हैं। जितने जीएस के फुल टेस्ट हैं ये Vision IAS के 24 से स्टार्ट है, तो 24, 25, 26 और 27, 28 तक हम लोगों ने सॉल्व कर लिए। अगर ये आप लोगों ने नहीं देखे हैं तो मैंने उनकी प्लेलिस्ट बना दी है। आप लोग ऐसा कीजिए कि, अ, यूट्यूब चैनल के मेरे प्लेलिस्ट में जाके वहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। और इसकी पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगी टेलीग्राम से, वहाँ ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ टेलीग्राम पे मैं शेयर कर देता हूँ और फे-, फेसबुक का ग्रुप भी दिया हुआ है नीचे, वहाँ भी शेयर करता हूँ, तो वहाँ भी आपको ज्वाइन कर सकते हैं, तो वहाँ कनेक्ट रह सकते हैं आप लोग, ताकि आप लोगों को प्रॉब्लम ना हो। इसीलिए मैंने टेलीग्राम लॉन्च कर दिया ताकि, अ, दिक्कत ना हो पीडीएफ लेने में, तो आप लोग वहाँ से ले सकते हैं। और उसको एक बार पढ़ ज़रूर लीजिएगा, क्योंकि अगर उतना ज़्यादा मैं यहाँ पे डिस्कशन करूँगा तो आप लोग का बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट हो जाएगा। तो उतना मैं आप लोगों का टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता हूँ, क्योंकि यूपीएससी के, यूपीएससी स्टूडेंट के लिए तो मस्ट होता है कि टाइम, टाइम is gold, यानी टाइम is money. तो इसीलिए मैं इतना ज़्यादा आप लोगों का टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। उसको एक बार पढ़ लीजिए। वैसे तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ डिस्कशन कर लूँगा आप लोगों के साथ, लेकिन एक बार जब पढ़ लेंगे तो अगर कहीं अगर वहाँ से क्वेश्चन आता है तो आप उसे टैकल करके ले जाएंगे, ठीक है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर 1 पे, और ये हिंदी में पूरा डिस्कशन हमारा रहने वाला है। तो क्वेश्चन नंबर 1 है कि, अ, फर्स्ट है, इसमें कहा गया है, कहा गया है डिपॉजिटरी यानी नि-, निक्षेपागार शेयर बाजार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इस संदर्भ में डिपॉजिटरी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है ये बताना है। तो फर्स्ट है कि डिपॉजिटरी डी मटेरियलाइज्ड यानी अमूर्त रूप से, अमूर्त रूप में प्रतिभूतियों में रखे जाने वाली संस्था, रखे जाने वाली प्रतिभूतियां हैं। ये मतलब, अ, डिपॉजिटरी डी मटेरियलाइज्ड यानी अमूर्त रूप में भू प्रतिभूतियों में रखी जाने वाली संस्थाएं हैं। सेकेंड है डिपॉजिटरी को भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड यानी सेबी द्वारा विनियमित किया जाता है। थर्ड है कि वर्तमान में भारत में केवल 2 डिपॉजिटरी ही विद्यमान हैं। तो ये हमारे तीनों स्टेटमेंट सही हैं, क्योंकि जो डिचे-, डिपॉजिटरी है, ये जो डिपॉजिटरी एक्ट आ-, था 1996 का, उसके अंतर्गत ये बात करता है। और इसमें 2 ही डिपॉजिटरी इंडिया में इस समय है, नेशनल सिक्योरिटी डिपॉजिटरी लिमिटेड और सेकेंड है सेंट्रल सिक्योरिटी डिपॉजिटरी लिमिटेड, ठीक है। तो ये जो, अ, डिपॉजिटरी डी मटेरियलाइज अमूर्त रूप है, इसको रखने के लिए जो हमारी इलेक्ट्रिक फॉर्म में रखे जाते हैं, ठीक है, ये प्रतिभूति इलेक्ट्रिक फॉर्म में रखे जाते हैं, इसीलिए अमू-, अमूर्त रूप में बताया गया है। तो हमारे तीनों स्टेटमेंट इसमें सही हो गए हैं, तो हमारा थर्ड ऑप्शन सही है, 1 2 3, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया कि निम्नलिखित पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि भारत में संविधान संसद के दोनों सदनों में आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्यों को नाम निर्दिष्ट करने का प्रावधान करता है। सेकेंड है आंग्ल भारतीय समुदाय को संविधान में कहीं भी परिभाषित नहीं किया गया है। थर्ड है, आज तक किसी भी राज्य विधानसभा में किसी भी आंग्ल भारतीय समुदाय को नाम निर्दिष्ट नहीं किया गया है। तो ये तो हमारा देखो थर्ड स्टेटमेंट पहले ही गलत हो गया, क्योंकि ऐसा तो हो ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि जो है यूपी एमपी ये मतलब सब जगह तो किया जाता है, क्योंकि यहाँ इनकी मेजोरिटी नहीं होती तो इनको किया जाता है जो आंग्ल भारतीय समुदाय। और इसका जो राज्य में जो आंग्ल भारतीय समुदाय की नियुक्ति होती है ये आर्टिकल 330 और 170 के अंतर्गत की जाती है, ठीक है। और ये जो पहला कहा गया है कि इसका जो है नाम निर्दिष्ट का प्रावधान नहीं है दोनों सदनों में, तो दोनों सदनों में इसका नहीं है, केवल लोकसभा में दो सदस्यों को किया जाता है, ठीक है। तो इसका उल्लेख 331 और उसके साथ मिलाकर इक्यासी में किया गया है, ठीक है, लोकसभा में। और ये एक बात करता है कि सेकेंड ऑप्शन की जो आंग्ल भारतीय समुदाय में संविधान में कहीं भी प्रोविज़न नहीं किया गया, तो ये भी गलत है, क्योंकि इसका प्रोविज़न हमारा किया गया है तीन सौ छाछठ के आर्टिकल तीन सौ छाछठ दो में इसका उल्लेख किया गया है, ठीक है। तो हमारे तीनों स्टेटमेंट गलत हो गए, ठीक है। तो हमारा डी ऑप्शन सही हो गया। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया कि उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में निम्नलिखित में से कौन सी अनुकूलन क्रियाविधि या क्रियाविधियों क्रियाविधियाँ देखी जाती हैं। तो फर्स्ट है पत्तियों में ड्रिप ट्रिप यानी टपक शीर्ष भाग का होना। सेकेंड है पुष्ट मूल या अवस्तंभक मूल का होना, अधिपादप की प्रवृत्ति। तो ये तीनों जो है आपको क्रियाएं मिलती हैं जो उष्णकटिबंधीय वर्षा वन होते हैं, ठीक है। तो हमारा जो है सी ऑप्शन सही हो गया, तीनों सही है, क्योंकि जो पुष्ट मूल होती है ये मतलब उनको सहारा प्रदान करती है अवस्तंभक मूल, और ये अधिपाद पादप होते हैं, ये पादप वृद्धि होती है, ये उनकी तनों और पत्तियों पे अपना जीवन व्यतीत करते हैं जो वहाँ के मुख्य पेड़ होते हैं। और ड्रिप, ये पत्तियों में ड्रिप की बात, तो जो पानी बारिश का पानी गिरता है तो वो तुरंत ही मतलब नीचे आ जाता है पत्तियों के, ठीक है, उसका ऐसा आकार होता है, उसी को ये बोला गया पत्तियों में ड्रिप ट्रिप का होना, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर फोर। तो इसमें कहा गया कि संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संशोधन करने वाले विधेयक को पारित करने के लिए आवश्यकता होती है। तो फर्स्ट है संसद के प्रत्येक सदन में उपस्थित मत और मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से। सेकेंड है कि संसद के प्रत्येक सदन की कुल सदस्य संख्या की बहुमत। और थर्ड है कि कम से कम आधे राज्यों के विधानमंडलों द्वारा अनुसमर्थन। तो ये तीनों हमारे सही हैं, जो तीन सौ अड़सठ का है इसमें संशोधन जो किया जाता है वो तीनों द्वारा किया जा सकता है, ठीक है। तो डी ऑप्शन हमारा सही हो गया इसका। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है भारतीय संविधान के अनुसार किसी भी संघ राज्य क्षेत्र के संबंध में राष्ट्रपति लोक अधिसूचना द्वारा किसी भी जाति को अनुसूचित जाति के रूप में भी निर्दिष्ट कर सकता है। सेकेंड है कि राज्य विधानसभाओं के पास अनुसूचित जाति की सूची में से किसी भी जाति को शामिल या उपार्जित करने की शक्ति प्रदान है। और सेकेंड थर्ड है कि अनुसूचित जाति की सूची में संशोधन करने संबंधी किसी भी विधेयक पर केवल भारत की महापंजीयन की सहमति होनी आवश्यक है। तो ये देखो पहला तो हमारा सही है क्योंकि जो भारत की संविधान के अनुसार किसी भी संघ के राज्य संघ या राज्य क्षेत्र का संबंध संबंध में राष्ट्रपति लोक अधिसूचना द्वारा किसी भी जाति को अनुसूचित जाति के रूप में विनिर्दिष्ट कर सकता है। लेकिन सेकेंड में ये जो राज्य विधानसभाओं के बारे में कहा गया तो नहीं, ये ये जो है संसद कर सकती है, ठीक है, ना कि राज्य विधानसभाएं। तो ये हमारा गलत हो गया कि सूची में शामिल या उपार्जित करने के लिए अनुसूचित जाति के बारे में। और थर्ड में जो कहा गया है कि केवल महापंजीयन द्वारा ही एक संशोधन सूची में संशोधन से संबंधित विधेयक केवल भारत में महापंजीयन की सहमति से होना चाहिए, तो ये भी गलत है क्योंकि ये महापंजीयन और एस सी एस टी आयोग जो होता है उसकी सहमति होनी आवश्यक है, ठीक है। तो हमारा इसमें केवल एक सही हो गया, ए ऑप्शन, ठीक है। तो ये दोनों हमारे गलत हो गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया क्रेडिट रेशनिंग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सही है। तो फर्स्ट है कि यह वह स्थिति है जिसमें बैंक उधारकर्ताओं को रियायती ब्याज दर पर ऋण देते हैं। बी है यह वह स्थिति है जिसमें बैंक उधारकर्ताओं को ऋण देने से मना कर देते हैं भले ही वे उच्च ब्याज दर भुगतान करने के लिए तैयार हों। सी है यह वह स्थिति होती है जिसमें बैंक केवल प्राथमिकताओं प्राप्त क्षेत्रों को ऋण देते हैं। डी ऑप्शन है वह स्थिति है जिसमें बैंक तीव्र आर्थिक विकास के लिए केवल गैर प्राथमिक प्राप्त क्षेत्रों को ऋण देते हैं। तो इसका ये बी ऑप्शन सबसे सुटेबल है कि वह स्थिति है जिसमें बैंक उधारकर्ताओं को ऋण देने से मना कर देते हैं भले ही वे उच्च ब्याज दर पर भुगतान करने के लिए तैयार हों। यही क्रेडिट रेशनिंग का प्रोविजन होता है। इसमें होता क्या है कि जब बाजार की विफलता होती है तभी ऐसी स्थिति उत्पन्न होती है, इसीलिए जब अधिक ब्याज मिलता है तब भी बैंक ब्याज नहीं देते हैं, ठीक है, ऋण नहीं देते हैं, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सेवन। तो इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित में से किसे अर्थव्यवस्था में अपस्फीति कारक अंतराल का कारण माना जा सकता है। तो फर्स्ट है उपभोक्ता व्यय में कमी, सेकंड है निवेश में कमी, थर्ड है उत्पादन की तुलना में मांग में मांग अधिक होना। तो ये तीनों हमारे स्टेटमेंट सही हैं जो अपस्फीति अंतराल के कारण माना जाता है। तो ये हमारा डी ऑप्शन हो गया, एक और एक दो और तीन। होता क्या है कि जब उत्पादन अधिक हो जाता है, मतलब मांग से अधिक, तब ये जो उत्पादन और मांग के अंतराल का जो ये गैपिंग होती है, ठीक है, उसी को ये अपस्फीति कारक कहा जाता है, ठीक है, इसीलिए ये ऐसा होता है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया जलवायु परिवर्तन सूचकांक जारी किया जाता है, यानी सी सी पी आई जारी रिपोर्ट जारी की जाती है। तो फर्स्ट है world wide fund for nature द्वारा, बी है जर्मन वॉच द्वारा, सी है जलवायु परिवर्तन पर अंतर्राष्ट्रीय पैनल अंतर सरकारी पैनल द्वारा, डी ऑप्शन है विश्व मौसम संगठन द्वारा। तो इसका बी ऑप्शन सही है, ये जर्मन वॉच और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क द्वारा जारी की जाती है सी एफ सी पी की रिपोर्ट। और ये इस बार न्यूज़ में क्यों थी, क्योंकि इस बार जो है इंडिया की जो रैंक आई है वो टॉप टेन में आई है, मतलब नाइन रैंक आई है, इसीलिए ये जो हमारी ये रैंकिंग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट इस बार हो जाता है। इसके चार मानक होते हैं, एक तो मानक होता है ग्रीन हाउस गैस, दूसरा होता है नवीकरणीय ऊर्जा, और एक ऊर्जा का उपयोग होता है। जलवायु नीति के आधार पर यह रैंकिंग तैयार की जाती है। और इसका लक्ष्य है कि 2030 तक जो वैश्विक तापन है उसकी वृद्धि में दो प्रतिशत तक कमी करना, ठीक है, मतलब दो परसेंट तक सीमित रखना है इसको, दो डिग्री सेंटीग्रेड तक, ठीक है। तो ये आप लोग ध्यान रख सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
निम्नलिखित में से किन मामलों में न्यायालय परमादेश की रिट जारी कर सकता है? तो फर्स्ट है किसी अधिकरण को अपने न्याय क्षेत्र से बाहर न्यायिक कार्यों के करने से रोकने के लिए, बी है संविदात्मक संविदात्मक दायित्व को प्रवर्तित करने के लिए, थर्ड है कि सरकारी अधिकारी को अपने आधिकारिक कर्तव्यों को पालन करने का आदेश देने के लिए। तो ये हमारा थर्ड तो इसमें सही है, लेकिन ये फर्स्ट हमारा गलत है क्योंकि जो ये किसी न्यायाधि किसी अधिकारी को अपने न्याय क्षेत्र से बाहर न्यायिक कार्यों को करने के लिए नहीं रोकता है, ठीक है। और ये संविदात्मक जो अधिकारी होते हैं उन पे भी ये लागू नहीं होता है। लेकिन ये थर्ड सही है कि ये सरकारी ये सरकारी ये सरकारी अधिकारी को अपने आधिकारिक कर्तव्यों का पालन करने का आदेश दे, दे, देने के लिए है। और ये क्या करता है, निगम और सार्वजनिक इकाई, अधीनस्थ न्यायालय और अधिकरण के द्वारा के खिलाफ भी जारी किया जा सकता है। तो हमारा ये स्टेटमेंट थ्री सही है, तो बी ऑप्शन सही हो गया, केवल तीन। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन में, प्राय सुर्खियों में रहने वाला पत्थलगड़ी आंदोलन निम्नलिखित में से किसके विरोध को संदर्भित करता है? तो फर्स्ट है यह असम समुदाय पुलिसिंग के माध्यम से अवैध प्रवासियों को रोकने को। बी ऑप्शन है कि मध्य प्रदेश में मानव श्रृंखला बनाकर कोयला खनन के विरोध के लिए। सी है महाराष्ट्र में गैर काष्ठीय वनोपो वनोपज की बिक्री के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य तंत्र को विरोध कर। और डी ऑप्शन है झारखंड के झारखंड में गांव के बाहर पत्थर लगाकर आदिवासियों के अधिकारों में कमी के विरोध और आदिवासियों को उनके वन अधिकारों के संबंध में जागरूकता करने को। तो इसका डी ऑप्शन ये सही है, झारखंड के गांव के बाहर पत्थर लगाकर आदिवासियों के अधिकारों में कमी के विरोध और आदिवासियों के उनके वन अधिकार संबंध में जागरूकता करने के लिए ये किया गया था पत्थल पत्थलगड़ी आंदोलन, ठीक है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर इलेवन, इसमें क्या कहता है कि उन्नीस सौ सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि इस अधिनियम ने ईस्ट इंडिया कंपनी की वाणिज्यिक और राजनीतिक गतिविधियों को पृथक कर दिया था। सेकेंड है इस गति इस अधिनियम ने बंगाल के गवर्नर जनरल और कमांडर इन चीफ पदों का विलय कर दिया था। थर्ड है कि गवर्नर जनरल को नियुक्ति का आधार कोर्ट ऑफ डायरेक्टर के पास बनाकर किंतु उसके लिए सम, सम्राट के अनुमोदन को अनुमोदन प्राप्त करना अनिवार्य कर दिया था। तो हमारे जो भी ये स्टेटमेंट है, देखो एक पहला तो सही है कि इस जो पिट्स इंडिया एक्ट था उन्नीस सत्रह सौ चौरासी का, इसने अधिनियम ने ईस्ट इंडिया कंपनी की वाणिज्यिक और राजनीतिक गतिविधियों को पृथक कर दिया था। थर्ड भी हमारा सही है कि गवर्नर जनरल को नियुक्त का अधिकार कोर्ट ऑफ डायरेक्टर के पास रख बना बना रहा, किंतु उसके लिए सम्राट का अनुमोदन की आवश्यकता, ठीक है। तो हमारा सही हो गया सी, एक और तीन। लेकिन ये सेकेंड में कहा गया कि जो बंगाल के गवर्नर जनरल और कमांडर इन चीफ पदों को विलय कर दिया गया था, तो ये उसमें नहीं किया गया था, ठीक है। ये तो सत्रह सौ जो छियासी का एक्ट आया था उसके अंतर्गत इसका जो है उसमें संयुक्त कर दिया गया था, ठीक है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन से देश उत्तरी सागर की सीमा बनाते हैं उत्तरी सागर से। तो ये वाला हमारा भाग की बात करते हैं, यहाँ पे जो ये है हमारा ये वाला क्षेत्र, ये उत्तरी सागर, इसकी बात करते हैं। तो इसमें देखो हमारा Norway, France, Netherland, Ireland, Belgium, ये पांचों जो है कंट्री हमारी हैं इसमें, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन सही हो गया सी, केवल पाँच, क्योंकि इसमें देखो यहाँ पे आपको नॉर्वे देखने को मिलेगी, ठीक है, नॉर्वे देखने को मिलेगी, आ, उसके बाद आपको यहाँ पे डेनमार्क देखने को मिलेगा यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे डेनमार्क है। फिर यहाँ पे आपका पड़ेगा जर्मनी, जर्मनी के बाद फिर आपको देखने को मिलेगा नीदरलैंड यहाँ पे है, उसके बाद बेल्जियम है, फ्रांस है, और फिर ये यूके का पार्ट है, ये वाला ये वाला ये वाला यूके का पार्ट है, ठीक है। तो ये इतनी कंट्री है, ध्यान रख सकते हैं आप लोग। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया है टाइगर सेंसस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि यह राष्ट्रीय बाघ प्राधिकरण द्वारा किया जाने वाला एक पंचवर्षीय अभ्यास है। सेकंड है कि नवीनतम संगणना के अनुसार कर्नाटक में बाघों की संख्या सर्वाधिक है। बाघ अभ्यारण्यों में बुक्सा बाघ अभ्यारण्य में बाघों की संख्या सर्वाधिक है, तो ये गलत है, बुक्सा में नहीं है। ये ये जो हमारे हैं जो पेंच और पेरियार बाघ अभ्यारण्य है वहाँ सबसे ज़्यादा बाघ पाए गए हैं। ये जो सेंसस हुआ है अभी नया नया 2019 में, ठीक है, बाघ दिवस पे। तो और ये कर्नाटक में कहा गया सबसे ज़्यादा बाघ है, तो ये भी गलत है क्योंकि ये मध्य प्रदेश में है, कर्नाटक में सेकेंड है, क्योंकि मध्य प्रदेश में पाँच सौ छब्बीस हैं और कर्नाटक में पाँच सौ चौबीस हैं। और ये बाघ प्राधिकरण द्वारा पाँच पंचवर्षीय नहीं है, ये चार वर्ष में एक बार किया जाता था और इस बार का चौथा संस्करण है क्योंकि पहला संसद ये 2006 में कंडक्ट कराया गया था और प्रत्येक पाँच चार साल में ये किया जाता है। तो ये आप ध्यान रख सकते हैं, इस बार का ये सेंसस है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया है कि ये बॉम्बे में पत्रिका के माध्यम से समाज सुधार करने वाले अग्रणी समाज सुधारक थे। इन्होंने समाचार पत्र दर्पण का प्रकाशन आरंभ किया। इन्हें मराठी पत्रिका के जनक के रूप में जाना जाता है। इन्होंने बॉम्बे नेटिव लाइब्रेरी की स्थापना की। उपयुक्त परिच्छेद में निम्नलिखित में से किसके व्यक्तित्व का वर्णन करता है? तो ए ऑप्शन है M N M N M Joshi, B है गोपाल कृष्ण गोखले, सी है बाल शास्त्री जम्भेकर और डी है एम जी रनाडे। तो इसका सी ऑप्शन सही है, बाल शास्त्री जम्भेकर के बारे में ये बताया गया है, ठीक है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन में, प्राय सुर्खियों में रहने वाले फ्लू गैस डीसल्फराइजेशन एफजीडी के संदर्भ में निम्नलिखित में से विचार कीजिए। तो फर्स्ट है, इस प्रक्रिया का प्रयोग ताप विद्युत संयंत्रों में निष्कासित फ्लू गैस के सल्फर तथा नाइट्रोजन ऑक्साइड को पृथक करने हेतु तो किया जा सकता है। सेकेंड है, डाई सर्वेट इंजेक्ट डाई सर्वेट इंजेक्शन इंजेक्शन तकनीकी फ्लू गैस डीसल्फराइजेशन की एक लोकप्रिय विधि है। तो इसके बारे में बताना है कि इसमें कौन से स्टेटमेंट सही हैं। तो जो इनके बारे में जो बताया गया तो दोनों स्टेटमेंट हमारे ये सही हैं, जो फ्लू गैस डीसल्फराइजेशन के बारे में बात करता है, ठीक है। तो हमारा सी ऑप्शन सही हो गया। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है कि भारत में नमक उत्पादन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है, भारत में राजस्थान नमक का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। सेकेंड है, भारत में नमक उत्पादन और वितरण की निगरानी भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण द्वारा की जाती है। तो ये गलत है, ये खाद्य मानक प्राधिकरण वितरण द्वारा नहीं की जाती है, ये स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्रालय के अंतर्गत जो आयोडीन प्राधिकरण होता है उसके अंतर्गत इसकी ये इसका नियंत्रण किया जाता है, ठीक है।
और ये फर्स्ट में कहा गया कि राजस्थान, तो ये राजस्थान नहीं है, सबसे बड़ा उत्पादक की बात करें तो ये गुजरात है, ठीक है। तो हमारे डी सही हो गया, इनमें से कोई भी स्टेटमेंट सही नहीं है। नेक्स्ट है सेवनटीन नंबर क्वेश्चन, इसमें जिला न्यायाधीश के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। फर्स्ट है कि उसे जिले के सभी अधीनस्थ न्यायालयों पर निरीक्षणात्मक शक्तियां प्राप्त हैं। सेकेंड है कि इस, उस, इसने सेकेंड है उसके आदेशों और निर्णयों के विरुद्ध सत्र न्यायालय के समक्ष अपील की जा सकती है। थर्ड है कि वह आजीवन कारावास और मृत्युदंड सहित किसी भी प्रकार का दंड नहीं दे सकता है, तो ये गलत है, वो दंड दे सकता है आजीवन कारावास या मृत्युदंड पर। और ये कहा गया है कि ये सत्र न्यायालय में तो नहीं, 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 ये सत्र न्यायालय में नहीं की जा सकती, ये जो हमारे हाई कोर्ट में है, जो हाई कोर्ट है वहाँ पे की जा सकती है, ठीक है। क्योंकि सत्र न्यायालय और जिला न्यायालय तो इस एक ही समान होते हैं, क्योंकि क्या होता है कि जो फौजदारी मामले होते हैं वो सत्र न्यायालय में किए जाते हैं और जो तुम्हारे सिविल दीवानी मामले होते हैं वो जिला न्यायालय में किए जाते हैं, वो एक ही जज होता है, ठीक है। वो सत्र न्यायालय और जिला न्यायालय दोनों के रूप में काम करता है। और ये फर्स्ट वाला हमारा स्टेटमेंट जो कहा गया है कि ये कहा गया है कि उसे जिले के सभी अधीनस्थ न्यायालयों पर निरीक्षणात्मक शक्ति प्राप्त है, तो ये हमारा पहला स्टेटमेंट सही है, ठीक है। तो हमारा केवल एक ऑप्शन इसमें सही हो गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया कि भारतीय संगीत की दो महत्वपूर्ण शैलियाँ अर्थात हिंदुस्तान संगीत, कर्नाटक हिंदुस्तान संगीत और कर्नाटक संगीत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि जहां हिंदुस्तानी संगीत की उत्पत्ति प्रायः धर्म से संबंधित है, वहीं कर्नाटक संगीत की उत्पत्ति लौकिक से संबंधित है। सेकेंड है कि जहां कर्नाटक संगीत कई शास्त्रीय नृत्य शैलियों से संबद्ध है, वहीं हिंदुस्तानी संगीत का किसी भी शास्त्रीय नृत्य से संबंध नहीं है। सेकेंड है सारंगी हिंदुस्तानी संगीत का प्रमुख वाद्य यंत्र है और ये यह यंत्र है, जबकि कर्नाटक में वायलिन प्रचलित है। तो ये दो, ये तो हमारा सही है कि जो कर्नाटक में वायलिन प्रसिद्ध है और सारंगी जो है हिंदुस्तानी संगीत नृत्य का जो प्रमुख वाद्य यंत्र है। लेकिन ये सेकेंड में जो कहा गया है कि कर्नाटक संगीत कई शास्त्रीय नृत्यों से संबंध है लेकिन हिंदुस्तानी नहीं है, तो हिंदुस्तानी भी जो शास्त्रीय नृत्यों से संबंधित है, क्योंकि आपको कथक देखने को मिलेगा तो कथक भी इसी में किया जाता है, तो ये हमारा गलत हो गया, ठीक है। और फर्स्ट में जो कहा गया है कि जहाँ हिंदुस्तानी संगीत की उत्पत्ति प्रायः धर्म से संबंध है, वहीं कर्नाटक संगीत की लौकिक से, तो नहीं नहीं, दोनों की धर्म से ही संबंधित है। क्योंकि देखो उसमें देखने का इसका जो हिंदुस्तानी संगीत नृत्य का उत्पादन जो है उत्पत्ति हुई थी वैदिक युग में जो धर्म से संबंधित है, और ये जो कर्नाटक में हुई थी ये भक्ति आंदोलन के समय हुई थी, तो ये दोनों धर्म से संबंधित है, ठीक है। तो हमारा केवल तीन ये स्टेटमेंट सही है, केवल बी सही हो गया, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट में कहा गया कि महाद्वीप महासागरीय धाराओं के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो फर्स्ट है कि महासागरीय धाराएं उत्तरी गोलार्ध में वामाव्रत दिशा में तथा दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिणाव्रत दिशा में प्रवाहित होती हैं। सेकेंड है विषुवत विषुवतीय प्रतिधारा पूर्व से पश्चिम की ओर प्रवाहित होती है। थर्ड है कि निम्न अक्षांशों पर गर्म धाराएं महाद्वीपों के पूर्वी सीमांतों पर प्रभावित होती हैं। तो ये थर्ड तो हमारा सही हो गया कि निम्न अक्षांशों पर गर्म धाराएं जो हैं, सागरीय धाराएं महाद्वीपों के पूर्वी सीमांत पे होती हैं और जो ठंडी होती हैं वो पश्चिमी सीमांत पे होती हैं, ठीक है। लेकिन जो ये विषुवतीय प्रतिधारा की बात करते हैं तो ये देखो इसकी जो स्थिति होती है पश्चिम से पूर्व की ओर प्रवाहित होती है, ठीक है, तो ये गलत हो गया। और ये जो कहा गया है कि वामाव्रत जो है उत्तरी गोलार्ध में, तो ये भी गलत है, क्योंकि जो ये होता है पृथ्वी होती है इसमें क्या होता है कि ये दक्षिणाव्रत, दक्षिणाव्रत जो है ये उत्तरी गोलार्ध में हवाएं घूम जाती हैं और वामाव्रत जो है हमारी उत्तरी गोलार्ध में घूम जाती है, तो ये भी हमारा गलत हो गया, ठीक है। तो हमारा केवल तीन सही है, बी ऑप्शन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया कि जैव नियंत्रण कारक फसल पीड़कों के प्राकृतिक सत्व या प्रतिस्पर्धी होते हैं, इनका पादप रोगों को नियंत्रित करने के लिए उपयोग किया जाता है। निम्नलिखित कथनों में से कौन जैविक नियंत्रण कारक हैं? तो फर्स्ट है कि बैसिलस थुरिंजिएंसिस, बी है ड्रैगन फ्लाई और सी है बैक्यूलोवायरेसिस। तो ये तीनों जो है जैविक नियंत्रण के लिए काम करते हैं, ठीक है। तो हमारा थर्ड ऑप्शन सही हो गया, ए डी ऑप्शन सही हो गया, एक दो तीन, ठीक है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन में। इसमें कहा गया कि हाल ही में तेलंगाना के कपास किसानों किसानों द्वारा घातक पिंक बॉलवर्म से निपटने के लिए प्राय सुर्खियों में रहने वाले फेरोमोन अनुपयोग तकनीकी यानी फेरोमोन एप्लीकेशन टेक्नोलॉजी का उपयोग किया गया था। संदर्भ में फेरोमोन का सर्वश्रेष्ठ वर्णन करता है। तो फर्स्ट है कि यह एक पीड़क उत्सर्जन उत्पन्न विशेष प्रकार की पीड़क से निपटने के लिए उपयोग किया जाने वाला पीड़कनाशी है। या पौधों में विद्यमान हार्मोन्स के रूप में तने के थोड़ा कट जाने पर रक्षा तंत्र के रूप में काम करते हैं। सी ऑप्शन है इसे ये ऐसे रसायन होते हैं जो हार्मोन की भांति कार्य करते हैं तथा किसी लक्षित जीव के व्यवहार पर प्रभाव डालते हैं। तो डी ऑप्शन है कि कीटनाशक जो पाउडर के रूप में केवल कीटों को मारते हैं बल्कि कृषि उत्पादकता बढ़ाने में भी सहायता करते हैं। तो इसका ये सी ऑप्शन सबसे अच्छा जो है फेरोमोन्स के अनुपयोग में बारे में बात करता है। ये ऐसे रसायन होते हैं जो हार्मोन की बात कार्य करते हैं जो किसी लक्षित जीव व्यवहार के व्यवहार पर प्रभाव डालते हैं। जैसे जीएम क्रॉप हमारी होती है वो लक्षित जीव के लिए ही बनाई जाती है। उसमें जो बीटी कॉटन हो गया, जो बीटी कॉटन हमारा था, ठीक है, उसमें जो कहा किया गया था जो पिंक पिंक बॉलवर्म के लिए, तो उसी के बारे में कि वो पिंक बॉलवर्म के ही लिए प्रतिरोधी बनाया गया था। अगर वो उसको खाएगा तो उसके लिए एंटीबायोटिक के लिए काम करेगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट है कि बारहसिंगा यानी स्वैप डियर को उसके प्राकृतिक परिवास में देखने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सर्वश्रेष्ठ राष्ट्रीय उद्यान है? तो फर्स्ट है गिरी राष्ट्रीय उद्यान, बी है पिन घाटी पिन घाटी राष्ट्रीय उद्यान, सी है केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान, डी है कान्हा राष्ट्रीय उद्यान। तो इसका डी ऑप्शन सही है। जो कान्हा राष्ट्रीय उद्यान है ये आपको देखने को मिलेगा एमपी में, ठीक है। एमपी के जो मांडला और बालाघाट जिले हैं उसी के वहीं पे आपको देखने को मिलता है, वहीं आपको ये प्राकृतिक आवास में देखने को मिलता है बारहसिंगा। और ये आईयूसीएन की रेड लिस्ट में वनरेबल वनरेबल कैटेगरी में आता है, ठीक है, सुभेद्य कैटेगरी। नेक्स्ट है कि अर्थव्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। फर्स्ट है शब्दावली और क्रिया दिया गया, मतलब प्रक्रिया दिया गया है, तो उसके बारे में बताना है। तो फर्स्ट में कहा गया है कि विलय, यानी विलय का मतलब बताया गया कि दो या दो से अधिक कंपनियां आपस में मिलकर एक बिल्कुल नई कंपनी बनाती हैं। सेकंड है कि समामेलन, दो या दो से अधिक कंपनियों को मिलाकर एक मौजूद कंपनी बनाई जाती है जो अन्य लक्षित कंपनियों को मिलाकर मिला लेती है, ठीक है। तो और थर्ड है कि एक कंपनी अधिग्रहण की बात करता है कि एक कंपनी किसी अन्य कंपनी का नियंत्रण हासिल करने के लिए उस कंपनी के अधिकांश, अधिकांश शेयर, सभी शेयरों की खरीद, अधिकांश सभी शेयरों को खरीद लेती है। तो ये हमारा सही हो गया, ये हमारा डी, जो हमारा ये तो सही सुमेलित है कि जो अधिग्रहण किया जाता है एक कंपनी किसी अन्य कंपनी पर नियंत्रण हासिल करने के लिए उस कंपनी के अधिकांश या सभी शेयर को खरीद लेती है। लेकिन जो ये सेकेंड और फर्स्ट में कहा गया तो ये गलत है, क्योंकि जो समामेलन का अर्थ है ये सही करता है, ये दो या दो से अधिक कंपनियां आपस में मिलकर एक बिल्कुल नई कंपनी बनाती है, इसे समामेलन कहते हैं। लेकिन विलयन की बात करें तो ये दो या दो से अधिक कंपनियों को मिलाकर एक मौजूद कंपनी बनाई जाती है जो अन्य लक्षित कंपनियों को मिला लेती है, ठीक है। तो हमारे ये तो दोनों गलत हो गए, लेकिन ये थर्ड हमारा सही है, तो हमारा ऑप्शन सही, इसमें देखो ऑप्शन कोई भी सही नहीं है, ठीक है, इसका केवल तीन ही सही है, ये ऑप्शन गलत था इसलिए ये करेक्शन है, इसमें थोड़ा सा आप लोग करेक्शन कर लेना, ठीक है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन में, इसमें कहा गया कि प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पकता, पकता है क्योंकि यह अंदर के दबाव को बढ़ाकर जल का क्वथनांक बढ़ा देता है, बी ऑप्शन या अंदर के दबाव को बढ़ाकर जल का क्वथनांक घटा देता है, सी है या ज-, या अंदर के दबाव को घटाकर जल का क्वथनांक बढ़ा देता है, या अंदर के दबाव को घटाकर जल का क्वथनांक घटा देता है। तो इसका ए ऑप्शन सही है, या अंदर के दबाव को घटा बढ़ाकर क्वथनांक को बढ़ा देता है, तभी जो है खाना जल्दी हमारा पक जाता है, ठीक है। इसीलिए तो प्रेशर कुकर का हम लोग यूज करते हैं, वरना क्यों करें, उसकी ज़रूरत ही क्या पड़े। तो ये हम लोग देख सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसीलिए देखा जाता है जब पहाड़ी क्षेत्रों में खाना बनाने की बात आती है तो वहाँ बहुत देर में पकता है, क्योंकि वहाँ प्रेशर कम होता है ना, दबाव कम होता है, इसीलिए ऐसा होता है। तो इसीलिए जो ये कुकर इसके लिए उपयोगी है। नेक्स्ट है कि इजारेदार प्रथा के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि जो इजारेदार प्रथा है इसके बारे में बताता है कि इस पद्धति के अंतर्गत राजस्व एकत्र करने के लिए सबसे अधिक बोली लगाने वाले को भूमि ठेके पर दी जाती थी। सेकेंड है कि इस पद्धति को भारत में सर्वप्रथम रॉबर्ट क्लाइव ने प्रचलित किया था, तो ये गलत है, रॉबर्ट क्लाइव ने इसको प्रचलित नहीं किया था। सबसे पहले तो ये शाहजहाँ के शासनकाल में आई थी और औरंगजेब के शासनकाल तक करी थी। लेकिन अगर गवर्नर जनरल की बात करें कि किसने इसे लॉन्च किया था, तो जो लॉर्ड जो लॉर्ड वॉरेन वॉरेन हेस्टिंग थे उसने इस इजारेदार प्रथा को लॉन्च किया था, ठीक है। तो ये फर्स्ट हमारा सही हो गया ए ऑप्शन, और ये सेकंड गलत है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन संगम युग के दक्षिणी राज्यों के राजस्व के स्रोत थे। तो फर्स्ट है कि किसानों से प्राप्त कृषि उपज में हिस्सेदारी, सेकंड है व्यापारियों से प्राप्त सीमा शुल्क, थर्ड है कि युद्ध में प्राप्त लूट। तो ये तीनों जो थे ये दक्षिणी राज्यों के राजस्व के स्रोत थे, तो डी ऑप्शन हमारा सही हो गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया कि अर्थव्यवस्था के संदर्भ में वाशिंगटन वाशिंगटन कंसेंसस से आप क्या समझते हैं। तो फर्स्ट है कि यह अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थानों द्वारा संदर्भित समर्थित मुक्त बाजार की आर्थिक नीतियों के समुच्चय को संदर्भित करता है। सेकेंड है, यह डब्ल्यूटीओ के सदस्यों द्वारा सहमति से स्थापित सिद्धांत है जो निर्धारित करता है कि डब्ल्यूटीओ प्रत्येक निर्णय सर्वसम्मत प्रत्येक निर्णय सर्वसम्मति से लिया जाना चाहिए। यह धना शोधन से निपटने के लिए एफ ए टी एफ की पारंपरिक मूल्य मूल्यांकन प्रक्रिया के आधारभूत सिद्धांत है। डी ऑप्शन है कि यह अपने घरेलू क्षेत्रों में विदेशी निवेश को सुरक्षित सुरक्षा प्रदान करने के लिए जी ट्वेंटी सदस्यों के साथ समझौते को संदर्भित करता है। तो इसमें यही वाशिंगटन कंसेंसस के बारे में कौन सबसे अच्छा जो है उसका वर्णन करता है, इसके बारे में बात करता है। तो इसका ए ऑप्शन जो है ये सबसे अच्छा इसका वर्णन करता है, क्योंकि यह अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थानों द्वारा समर्थित मुक्त बाजार की आर्थिक नीतियों के समुच्चय को संदर्भित करता है। ठीक है, चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट हो गया हमारा ट्वेंटी एट क्वेश्चन नंबर। इसमें कहा गया कि भारतीय बैंक संघ यानी आईबीए के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर कौन सही है यह बताना है। तो फर्स्ट है, इस संघ के सदस्य केवल सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों से नियुक्त किए जाते हैं। सेकेंड है कि यह बैंक कर्मचारियों के वेतन का निर्धारण करते हैं। ठीक है, और थर्ड है कि यह आईबीए को आरटीआई की धारा आरटीआई अधिनियम की धारा दो के अंतर्गत सार्वजनिक प्राधिकरण नहीं माना गया। तो, तो ये तो हमारा सही है, इसको सार्वजनिक प्राधिकरण नहीं माना गया है और ये बैंक कर्मचारियों के वेतनों का निर्धारण करते हैं। ठीक है, ये भी सही है, लेकिन ये हमारा गलत है, केवल सार्वजनिक क्षेत्र का तो नहीं, नहीं नहीं, ये केवल सार्वजनिक क्षेत्रों का नहीं, ये जो निजी क्षेत्र की बैंक होती हैं, आरआरबीज होती हैं, सहकारी बैंक की होती हैं और जो भारत में विदेशी बैंक कार्यरत होते हैं उन सब के बारे में ये उनके बैंकों को क्षेत्र के बैंकों से नियुक्ति किए जाते हैं, मतलब बैंकों की नियुक्ति किए जाने के संबंध में बात करता है। और इसका जो गठन हुआ था तो उन्नीस सौ छियालीस में हुआ था। ठीक है, और इसमें तब बाईस सदस्य थे, इसका भी दो हज़ार अठारह में पुनर्गठन किया गया, तो अब इसमें दो सौ बावन सदस्य हो गए हैं टोटल। ठीक है, तो ये आप ध्यान रख सकते हैं। तो हमारा इसमें सही हो गया सी ऑप्शन, केवल दो तीन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है, लोकसभा की सभी सदस्य समितियां अध्यक्ष या प्रमुख लोकसभा अध्यक्ष द्वारा नामित किए जाते हैं। समितियों के अध्यक्ष या प्रमुख लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा की समितियों के अध्यक्ष या प्रमुख लोकसभा अध्यक्ष द्वारा नामित किए जाते हैं। सेकेंड है कि सामान्य प्रयोजन समिति और नियम समिति की अध्यक्षता लोकसभा उपाध्यक्ष द्वारा की जाती है। तो ये गलत है, ये उपाध्यक्ष नहीं करता है, जो सामान्य प्रयोजन समिति और नियम समिति होती है इसकी अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करता है। ये फर्स्ट हमारा सही है कि लोकसभा की सभी संसदीय समितियों के अध्यक्ष या प्रमुख किन को नामित करने का कार्य लोकसभा अध्यक्ष का होता है। तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन सही हो गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से किन विषयों के संदर्भ में विधि निर्माण की शक्ति केवल संसद में निहित है, ना कि राज्य विधानसभाओं में। तो फर्स्ट है, किसी राज्य में नियोजन हेतु परिवार को एक अनिवार्य शर्त के रूप में निर्धारित करना। सेकेंड है, मूल अधिकारों के प्रयोजन प्रवर्तन के लिए रिट जारी करने हेतु अधीनस्थ न्यायालयों को सशक्त बनाना। थर्ड है कि निवारक निरोध पर कानून बनाना। तो इसके बारे में बताना है। तो देखो ये निवारक निरोध कानून पर तो देखो ये दोनों बना सकते हैं कानून, तो ये हमारा गलत हो गया क्योंकि ये समवर्ती सूची का जो है, तीन सूचियां हैं, राज्य सूची, स्टेट सूची और संघ सूची और समवर्ती सूची। तो ये समवर्ती सूची का विषय है निवारक निरोध कानून, तो ये इस पर दोनों कानून बना सकते हैं, लेकिन ये वाला फर्स्ट और सेकेंड पर केवल जो है तुम्हारी संसद ही कानून बना सकती है। तो हमारा इसमें स्टेटमेंट सही हो गया फर्स्ट वाला, एक और दो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है हमारा थर्टी वन क्वेश्चन नंबर पे। तो इसमें कहा था, कहता है कि 1861 के भारतीय परिषद अधिनियम के संदर्भ में कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि इसने विकेंद्रीकरण प्रक्रिया का आरंभ, इसने विकेंद्रीकरण की प्रक्रिया आरंभ की और इस प्रकार 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से आरंभ हुई केंद्रीकरण की प्रवृत्ति को उलट दिया। सेकेंड है, इसे इसने वायसराय की परिषद के गैर सरकारी सदस्यों के रूप में भारतीयों को संबद्ध करके प्रतिनिधि संस्थानों का शुभारंभ किया। थर्ड है, इसने सिविल सेवकों के चयन के लिए भर्ती के लिए खुली प्रतियोगिता प्रणाली का आरंभ किया। तो ये गलत है, क्योंकि ये जो सिविल सेवकों के लिए चयन की भर्ती प्रक्रिया थी, ये जो हमारा एक्ट अठारह सौ तिरपन का आया था उसमें शुरू कर दी गई थी, तो ये उसका हो ही नहीं सकता। तो ये तो हमारा पहले ही गलत हो गया, ठीक है। लेकिन ये फर्स्ट और सेकेंड जो बात करता है इसके बारे में कि जो इसने वायसराय की परिषद गैर सरकारी सदस्यों के रूप में भारतीय संबद्ध कर, भारतीयों को संबद्ध करके प्रतिनिधियों का शुभारंभ किया था, तो ये तो हमारा जो स्टेटमेंट बात करता है तो ये हमारा सही है, ठीक है। और ये वाला जो हमारा बात करता है तो ये सेकंड वाला भी हमारा सही है, इसमें थर्ड गलत हो गया, तो हमारा इसमें हो गया डी ऑप्शन, एक और दो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया कि uniform code of pharmaceutical marketing practice के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो यह दवाओं के प्रेस्क्राइब करने हेतु चिकित्सकों और स्वास्थ्य सेवा कर्मियों को जारी किए जाने वाले दिशा निर्देश हैं, निर्देशों का समुच्चय है। सेकंड है कि यह प्रकृति में बाध्यकारी है और इसका अनुपालन न करने पर चिकित्सक पर जुर्माना लगाया जा सकता है। तो जो यह ये बाध्यकारी नहीं है, ये जो कहा गया कि ये बाध्यकारी है, इस पर जुर्माना लगाया जा सकता है, तो ये बाध्यकारी प्रकृति के नहीं है। और ये पहली बात तो ये चिकित्सकों और स्वास्थ्य कर्मियों पर लागू नहीं होते हैं। ये जो चिकित्सा उपकरण होते हैं और उसके साथ साथ जो चिकित्सा दवा कंपनियां होती हैं उनके लिए जो है ये जारी किए जाते हैं दिशा निर्देश। तो ये हमारे दोनों स्टेटमेंट गलत हैं, तो हमारा सही हो गया डी ऑप्शन, ना तो एक ना ही दो। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट में कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा संविधान के भाग थर्ड के अंतर्गत प्रदत्त अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण के संबंध संबंध में सही है। तो फर्स्ट है, अनिवार्य नार्को विश्लेषण परीक्षण स्व अभिशंसन के विरुद्ध संरक्षण के अधिकार का उल्लंघन नहीं करता है। सेकेंड है, ये संवैधानिक संरक्षण नागरिकों के साथ साथ विदेशियों को भी उपलब्ध होते हैं। थर्ड है कि नागरिक दायित्व अथवा कर भूतलक्षी प्रभाव को, प्रभाव के साथ आरोपित किए जा सकते हैं। तो ये सेकेंड और फर्स्ट थर्ड तो हमारे सही है, लेकिन ये फर्स्ट गलत है क्योंकि जो ये नार्को एनालिसिस होता है ये स्व अभिशंसन के विरुद्ध संरक्षण का अधिकार का उल्लंघन करता है। इसके साथ साथ नार्को एनालिसिस की बात करें और उसके बाद तुम्हारा जो पोलीग्राफी टेस्ट होता है और ब्रोन इलेक्ट्रोग्राफी एक्टिवेशन प्रोफाइल होती है, ये सब जो है जो आर्टिकल 20 में जो इनका प्रोविज़न किया गया है कि ये उनका स्व अभिशंसन का उल्लंघन करते हैं, ठीक है। तो हमारे दो और तीन सही हो गए, बी ऑप्शन। नेक्स्ट है कि थर्टी फोर नंबर, कभी कभी सुर्खियों में रहने वाले फ्राइडे फॉर फ्यूचर मूवमेंट किससे संबंधित है? तो फर्स्ट है बाल अधिकारों के संरक्षण से, बी है जलवायु परिवर्तन संकट से से कार्रवाई के अभाव के विरुद्ध, सी है परमाणु हथियारों के प्रसार को रोकने से, महिलाओं के प्रजनन संबंधी अधिकार से। तो इसका बी ऑप्शन सही है, जो ये जलवायु परिवर्तन संकट में कार्रवाई के अभाव के विरुद्ध जो ये बात करता है, जो फ्राइडे फॉर फ्यूचर है। और ये किया कब गया था? ये अभी ये, ये एक यूथ स्ट्राइक थी जो क्लाइमेट मूवमेंट की जो निष्क्रियता के बारे में जो ठोस कदम नहीं उठाए जा रहे थे, ये स्वीडन में उसी के लिए ये चलाया गया था फ्राइडे को। और ये जो ग्रेटा थुनबर्ग थी वहाँ की एक्टिविस्ट, ये लगभग पंद्रह साल की लड़की है, इसी के द्वारा ये चलाया गया था मूवमेंट स्कूली बच्चों के द्वारा स्वीडन की संसद के बाहर ये धरना दिया गया था, ठीक है। तो इसके बारे में आप याद रखते थे, बहुत ही ज़्यादा चर्चित था, तो इस पर आप ध्यान रख सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सही एवं सुमेलित नहीं है इसमें से? तो पारिस्थितिकी शब्दावली है और अर्थ दिए गए हैं। तो इकोफिन के बारे में या अनुवांशिक परिवर्तनों के बिना पर्यावरणीय संबंधी अनुकूलन के कारण प्रजाति में परिवर्तन के बारे में बात करता है। इकोटोन की बात करें तो ये प्रजाति के भीतर अनुवांशिक रूप से पृथक भौगोलिक विविधता के बारे में बात करता है। इको स्पीसीज के बारे में बात करें तो ये प्रजनन प्रजनन क्षम संतति उत्पन्न करने वाली आकारिकी रूप से समान प्रजातियां हैं। तो ये थर्ड हमारा गलत है क्योंकि ये जो प्रजनन क्षमता उत्पन्न करने वाली कारकी रूप से समान प्रजातियां नहीं होती, ये जो इको स्पीसीज होता है इसमें प्रजनन संतति उत्पन्न करने वाली जो प्रजातियां होती है वो विभिन्नता में मतलब समान नहीं होती, वो विभिन्न भिन्न हो जाती हैं, ठीक है। और ये हमारा सही है, इकोटोन प्रजाति के भीतर आनुवांशिक रूप से पृथक भौगोलिक विविधता है। और इकोफिन भी ये सही है हमारा कि आनुवांशिक परिवर्तनों के बिना पर्यावरण संबंधी अनुकूलन के कारण प्रजाति में परिवर्तन। तो हमारा फर्स्ट और सेकंड सही हो गया, तो हमारा ए ऑप्शन सही हो जाता है इसका। नेक्स्ट है कि हाल ही में सुर्खियों में रहा 2020 सी डी थ्री संबंधित है। तो फर्स्ट है एच आई वी है तो परीक्षण किट है, बी है ऑनलाइन भुगतान धोखाधड़ी पर दृष्टि रखने की अंतर्राष्ट्रीय नेटवर्क प्रणाली है, सी है कि पृथ्वी की परिक्रमा करने वाले क्षुद्र ग्रह हैं, गुरुत्वी गुरुत्वाकर्षण तरंगों का माप करने वाले दूरदर्शी हैं। तो इसका जो सी ऑप्शन सही है, ये पृथ्वी की परिक्रमा करने वाला एक क्षुद्र ग्रह है जिसे अभी मिनी मून कहा गया है, पृथ्वी का दूसरा मतलब ग्रह बोला जा रहा है कि उपग्रह बोला जा रहा है, उसी के बारे में ये बात करता है। और इसकी खोज अभी हाल ही में जो नासा द्वारा की गई है, तभी इसका नाम ये दिया गया है दो हज़ार ट्वेंटी ट्वेंटी सी डी थ्री, ठीक है, इसी के बारे में ये बात करता है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया कि इस नृजातीय समूह के शासकों को इंडो सीथियन के रूप में जाना जाता है। वे राज्यपाली अधीनस्थ शासकों के माध्यम से शासन करते थे जिन्हें क्षत्रप कहा जाता था। इनकी ऐतिहासिक मुख्य रूप से शिलालेखों और सिक्कों से ज्ञात होता है। राजा मोग ऐसा ही इंडो सिथियन शासक था। तो किस वंश के नरजाति समूह के बारे में वर्णन किया गया? तो शक हैं, ए ऑप्शन बी हूण, सी कुषाण और डी शुंग। तो इसका ए ऑप्शन सही है, जो शक है इसी के बारे में बात करता है, क्योंकि ये जो जो है इनके बारे में बात करता है, ये राज्यपाल या राज्यपाल या अधीनस्थ के रूप में भाग ये शासन करते थे, क्योंकि इनकी पहली शाखा आपको अफगानिस्तान में देखने को मिलेगी और दूसरी शाखा जो थी पंजाब में थी। उसके बाद तीसरी शाखा की अगर बात करें तो ये आपको मथुरा में देखने को मिलती थी। चौथी शाखा पश्चिमी भारत में थी और जो छठी पांचवी शाखा थी ये जो ऊपरी दक्कन का क्षेत्र था वहाँ थी। तो ये मतलब यही अधीनस्थ के रूप में काम करते थे और इन्हें क्षत्रप कहा जाता था। ठीक है, चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया कि उदारी कृत विप्रेषण योजना एल आर एस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना। तो फर्स्ट है, यह योजना सभी निवासियों, व्यक्तियों, कारपोरेट साझेदारी फर्मों को वित्तीय वर्ष के दौरान निश्चित राशि का विप्रेषण करने की अनुमति प्रदान करती है। सेकेंड है कि योजना के अंतर्गत विदेशों से विदेशी मुद्रा व्यापार है तो विप्रेषण की सुविधा उपलब्ध नहीं है। हाल ही में सरकार द्वारा व्यापार सुगमता एवं एल आर एस के तहत संग्रहित कर समाप्त कर दिया समाप्त कर दिया गया है। तो ये जो हमारा स्टेटमेंट इसके बारे में बात करता है कि जो विप्रेषण योजना थी, उदारीकरण विप्रेषण योजना के बारे में, तो इसमें हमारा जो स्टेटमेंट है ये हमारे जो कोई भी स्टेटमेंट सही नहीं है इसमें, क्योंकि जो ये सुगमता व्यापार को समाप्त करने की बात कही गई है तो इसमें ऐसा कुछ नहीं था। जो ये संग्रहित करने का कार्य था, ये जो विदेशी मुद्रा अधिकृत डीलर होते हैं वो इसको एकत्रित करते हैं, तो ये हमारा गलत हो गया। और थर्ड ये जो कहा गया कि ये सुविधा विप्रेषण के लिए उपलब्ध नहीं है, तो ये भी गलत है, ये उपलब्ध सुविधा है। और ये जो कहा गया कि साझी सभी निवासी व्यक्तियों और कारपोरेट साझेदार फर्मों को तो नहीं, सभी व्यक्तियों को ये उपलब्ध है, लेकिन ये जो साझेदार फर्मों और कारपोरेट्स को ये सुविधा और धार्मिक अधिकरणों को ये सुविधा उपलब्ध नहीं है। ठीक है, इसीलिए ये होता क्या है कि मतलब चालू खाता जो सभी निवासी होते हैं उनके चालू खाता या पूंजी खाता का लेन देन होता है फाइनेंशियल ईयर में, और ये दो लाख पचास हज़ार, ठीक है, दो लाख पचास हज़ार मिलियन जो डॉलर होते हैं उसकी मुफ्त विप्रेषण का कार्य करने का काम करता है, जो निश्चित फाइनेंशियल ईयर में होता है। ठीक है, चलते नेक्स्ट में। नेक्स्ट है हमारा थर्टी नाइन क्वेश्चन नंबर। इसमें कहा गया कि लॉर्ड इरविन के कार्यकाल के दौरान दी गई दीपावली घोषणा संबंधित है। तो फर्स्ट है कि इसमें कहा गया कि दलित वर्गों के लिए संवैधानिक रक्षा उपायों की डॉक्टर बी आर अंबेडकर की मांग है। बी है उन्नीस सौ सत्ताईस में मद्रास में वार्षिक कांग्रेस अधिवेशन में अपनाए गए संशोधन किए जाने वाले प्रस्ताव से है। सी है कि भारत के भविष्य में डोमिनियन स्टेटस प्रदान करने के लिए ब्रिटिश संस्कार के मतक के मतव्य के संबंध में लॉर्ड इरविन द्वारा दी गई की गई घोषणा है। थर्ड है कि साइमन कमीशन की रिपोर्ट पर चर्चा करने के लिए गोलमेज सम्मेलन के संबंध में ब्रिटिश संसदों में मैकडोनाल्ड द्वारा की गई घोषणा है। तो इसका सी ऑप्शन सही है, जो इरविन घोषणा थी ये दीपावली घोषणा के बारे में सॉरी बात करता है, जो दीपावली की घोषणा के बारे में बात करता है। तो ये थी भारत के भविष्य में डोमिनियन स्टेटस प्रदान करने के लिए ब्रिटिश सरकार के मतव्य के संबंध में लॉर्ड इरविन द्वारा की गई घोषणा। और जो ये साइमन कमीशन आया था उसके बाद की ये घटना उन्नीस सौ उनतीस, उन्नीस सौ उनतीस में देखने को मिली थी, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया कि नाइट्रोजन चक्र के संबंध में निम्नलिखित चरणों में निम्नलिखित कौन सा चरण मृदा में वायुमंडलीय मृदा से वायुमंडलीय नाइट्रोजन में निर्गमन करता है, यानी मृदा से वायुमंडल में जो नाइट्रोजन जाती है उसके बारे में। तो फर्स्ट है स्थिरीकरण और बी है अमोनीकरण, सी है नाइट्रीकरण और डी है बी नाइट्रीकरण। तो इसका डी ऑप्शन सही है, जो बी नाइट्रीकरण है यही जो है जो मृदा से नाइट्रोजन वायुमंडल में मिल जाती है, क्योंकि ये जो तीनों क्रियाएं हैं इसके द्वारा वायुमंडल की नाइट्रोजन मृदा में आती है और जिससे जो है हमारे पौधे उसको नाइट्रोजन, जो ये नाइट्रोजन होती है उसे नाइट्रेट के रूप में प्रयोग कर पाते हैं अपने पोषक तत्व के रूप में, ठीक है। क्योंकि हमारे जो पोषक तत्वों में जो मेजर पोषक न्यूट्रिएंट होते हैं उसके लिए नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास की बहुत अधिक मात्रा में आवश्यकता होती है और ये जो क्रिया होती है दोनों क्रियाएँ जीवाणुओं द्वारा संपन्न होती हैं, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। निम्नलिखित परिच्छेद पर विचार कीजिए कि एक किंवदंती के अनुसार वह वारंगल के काकतीय शासकों की सेवा में कार्यरत था। हालांकि दिल्ली सल्तनत के हाथों में वारंगल के पतन के पश्चात वह कामपिल्ली और फिर दिल्ली चला गया था, जहां उसने अनिच्छा से इस्लाम स्वीकार कर लिया। कालांतर में उसने कामपिली भेजा गया, जहां उसने संस्थापक शासक के रूप में अपने स्वतंत्र राज्य की नींव रखी। किसके बारे में ये परिच्छेद कहा गया है? तो फर्स्ट है कि बल्लाल देव, बी है महेंद्र वर्मन प्रथम, सी है नरसिंह देव द्वितीय और डी है हरिहर बुक्का। तो इसका डी ऑप्शन यही सही है, हरिहर बुक्का ने, हरिहर बुक्का और हरिहर ने, हरिहर और बुक्का ने दोनों ने मिलकर जो है वारंगल में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी 1936 में, ठीक है, स्वतंत्र राज्य की। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है कि भारत में पश्चिमी तटों पर आने वाले मानसूनों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो भारत में पश्चिमी तट पर मुख्य रूप से पर्वतीय वर्षा होती है। यहाँ मानसून की तीव्रता अफ्रीका के ऊपर भूमध्य रेखीय जेट प्रवाहों की स्थिति द्वारा निर्धारित होती है। तो ये दोनों स्टेटमेंट हमारे सही हैं, तो सी ऑप्शन सही हो गया, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्योंकि ये जेट प्रवाह का ही प्रभाव होता है जो भूमध्य सागर से उठती हैं जेट प्रवाह। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित घटनाओं में से सही कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो फर्स्ट है कि साइमन कमीशन की नियुक्ति, सेकंड है प्रथम गोलमेज सम्मेलन, थर्ड है दिल्ली प्रस्ताव और फोर्थ है नेहरू रिपोर्ट के बारे में बताया गया है। तो इनके बारे में बताया गया कि कौन सा कब आया है, इसको तुम सुमेल करना है। तो देखो फर्स्ट में अगर पहले सबसे पहले इसमें घटना की बात करें तो इसमें देखो सबसे पहले साइमन कमीशन की नियुक्ति हुई थी सत्ताईस मार्च नहीं मार्च 1927 में, ठीक है, मार्च 1927 में ये देखने को मिली थी। उसके बाद दिल्ली प्रस्ताव की बात करें तो ये दिसंबर 1927 में आया था। और अगर बात करें कि गोलमेज प्रथम सम्मेलन तो ये उन्नीस उन्नीस सौ तीस उन्नीस सौ तीस इकतीस में देखने को मिला था, ठीक है। और नेहरू रिपोर्ट उन्नीस सौ अट्ठाईस में आई थी। तो हमारा पहले हो गया साइमन कमीशन, उसके बाद हो गया हमारा दिल्ली रिपोर्ट, दिल्ली प्रस्ताव, उसके बाद ये हमारा आ गया उनतीस का जो अट्ठाईस का है नेहरू रिपोर्ट। तो हमारा फर्स्ट और थर्ड फोर्थ वन, फर्स्ट देख लेते हैं इसमें, तो फर्स्ट हो गया हमारा पहले, तो फर्स्ट किसमें, फर्स्ट इसमें भी, इसमें भी first third fourth, first third fourth, D C option सही हो गया हमारा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नवीकरणीय ऊर्जा प्रमाण पत्र मतलब आर ई सीज के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करने हैं। तो आर ई सी तंत्र नवीकरणीय खरीद दायित्वों अनुपालन को सुविधाजनक बनाने के लिए बाजार आधारित उपकरण है। सेकंड है इंडियन एनर्जी एक्सचेंज आर ई सी के व्यापार के में संलग्न एकमात्र विद्युत बाजार है। और थर्ड है कि हाल ही में ऊर्जा के नवीकरण स्रोतों को बढ़ावा देने के लिए आर ई सीज को जी एस टी से छूट प्राप्त की गई। तो नहीं, ये जी एस टी से छूट नहीं प्राप्त की गई है, लेकिन इसका स्लैब कम कर दिया गया, इसे बारह परसेंट के स्लैब में रख दिया गया है, ठीक है। तो ये हमारा गलत हो गया। लेकिन ये ये कहा गया है कि केवल एक ही है इंडियन एनर्जी एक्सचेंज, तो नहीं नहीं नहीं, ये इंडियन एनर्जी एक्सचेंज और पावर एनर्जी एक्सचेंज दो इसके बारे में बात करती हैं, ठीक है, ये प्रमाण पत्र जारी करती हैं। फर्स्ट में जो कहा गया है कि आर सी नवीनी नवीकरणीय खरीद दायित्वों का अनुपालन को सुविधाजनक बनाने के लिए बाजार आधारित उपकरण है, तो ये पहला सही हो गया, तो ए ऑप्शन हमारा इसका सही है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, फोर्टी फाइव क्वेश्चन नंबर पे। तो इसमें कहा गया कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि भारत में केंद्र, राज्य या स्थानीय सरकारों पर कोई प्रत्यावाहन अधिकार यानी राइट टू रिकॉल नहीं है। सेकेंड है कि संविधान लागू होने के पश्चात भारत में कोई जनमत संग्रह नहीं किया गया, मतलब रेफरेंडम नहीं कराया गया। तो ये गलत है क्योंकि कराया गया है, क्योंकि जब गोवा का जो विलय होना था, ठीक है, गोवा का पंडिचेरी का जब देखो गोवा का हुआ था रेफरेंडम सड़सठ में, उन्नीस सौ सड़सठ में, उन्नीस सौ चौवन में हुआ था पंडिचेरी का रेफरेंडम, और उन्नीस सौ पचहत्तर में बात करें तो सिक्किम का रेफरेंडम तीन बार हो चुका है, और स्वतंत्रता के पहले तीन बार हुआ है, स्वतंत्रता के बाद भी तीन बार हो चुका है, तो ये हमारा गलत हो गया। सेकेंड फर्स्ट बताया गया है कि केंद्र राज्य के लिए जो प्रत्यावाहन अधिकार यानी राइट टू सू यानी वापस बुलाना ये नहीं है, तो ये भी है हमारा, ये भी गलत हो गया, क्योंकि जो अभी देखने को मिले कुछ दिनों पहले देखने को मिले था छत्तीसगढ़, गुजरात, एमपी, बिहार में जो ये स्थानीय निकाय होती उन्हें वापस बुलाने का बुलाया गया था, इसलिए ये न्यूज़ में था, ठीक है। तो ये हमारे दोनों स्टेटमेंट गलत हो गए, तो हमारा डी ऑप्शन सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें धन विधेयक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है, इसे संसद की संयुक्त समिति को संदर्भित नहीं किया जा सकता।
ठीक है, ये फर्स्ट बताया गया कि इसे संसदों की संयुक्त समिति को संदर्भित नहीं किया जा सकता। सेकंड है कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इस संदर्भ में निर्णय लेने के लिए प्रमाण पत्र देने के संदर्भ में अध्यक्ष संसदीय कार्य मंत्री से परामर्श करने हेतु बाध्य है। तो थर्ड है हमारा कि राष्ट्रपति धन विधेयक पर अपनी सहमति नहीं रोक सकता है। फोर्थ है कि संविधान संशोधन विधेयक को धन विधेयक माना जाता है यदि वह उसके सभी प्रावधान अनुच्छेद 110 के अंतर्गत उल्लिखित विषयों में संबंधित है। तो ये गलत है, ये 110 में एक में जो संबंधित है वो सारे धन से रिलेटेड होते हैं, तो ये संविधान संशोधन नहीं है, धन विधेयक होता है। ठीक है, तो ये गलत हो गया हमारा। और लेकिन ये जो फर्स्ट कहा गया, थर्ड में कहा गया है कि ये अपनी सहमति नहीं रोक सकता, तो ये सहमति रोक सकता है धन विधेयक पे, तो ये भी हमारा गलत हो गया। सेकेंड में कहा गया कोई विधेयक धन विधेयक है या कि नहीं, इसके संदर्भ में निर्णय लेने के लिए प्रमाण पत्र देने के संदर्भ में अध्यक्षी अध्यक्ष संसदीय कार्य मंत्री की परामर्श करने के लिए बाध्य है, तो ये भी गलत है, उससे परामर्श लेने की कोई आवश्यकता नहीं होती है। और इसे संसद की संयुक्त समिति को संदर्भित नहीं किया जा सकता, तो ये भी हमारा जो है ये हमारा स्टेटमेंट सही है, क्योंकि इसे संसदों की संयुक्त समिति को संदर्भित नहीं किया जा सकता। तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन सही हो गया इसमें, तो केवल बी हमारा सही है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है हमारा 47 क्वेश्चन नंबर। इसमें कहा गया है कि ग्राम न्यायालयों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है ग्राम न्यायालय संसद द्वारा निर्मित कानून द्वारा समर्थित है। सेकंड है इसका केवल सिविल मामलों में ही क्षेत्राधिकार है। थर्ड है कि ग्राम न्यायालयों के किसी भी निर्णय, दंडाकोश या आदेश के विरुद्ध अपील राज्य के उच्च न्यायालय में ही की जाएगी। तो ये गलत है, क्योंकि उच्च न्यायालय में नहीं की जाएगी। ये जो हमारे सत्र न्यायालय में इसकी जो सत्र न्यायालय हमारे हुआ करते हैं, ठीक है, तो उन्हीं सत्र न्यायालय में इसका जो प्रोविज़न किया गया है कि वहाँ इनका किया जा सकता है, अपील किया जा सकती है, ना कि हाई कोर्ट में, ठीक है। और ये इनका सिविल मामलों में कोई क्षेत्राधिकार जो बताया गया नहीं है, तो ये भी केवल सिविल में नहीं, इसमें दोनों में है, सिविल और दांडिक दांडिक दोनों में इसके क्षेत्राधिकार हैं, ठीक है। और ये संसद द्वारा निर्दिष्ट कानून द्वारा समर्पित समर्थित है, तो ये पहला हमारा सही हो गया। और ये एक्ट जो था ग्राम न्यायालय एक्ट 2006 का एक्ट है, इसके अंतर्गत ये बात करता है, ठीक है। तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन सही हो गया इसमें। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन रोगाणु रोगकारी विषाणु कथित कथित रूप से चमगादड़ से मनुष्य में प्रसारित होता है। तो फर्स्ट है इबोला, सेकेंड है सार्स कोरोना वायरस और थर्ड है निपा वायरस। तो इसका जो है तीनों ये स्टेटमेंट सही है हमारे, ठीक है, क्योंकि ये चमगादड़ से तीनों फैलने वाले रोग हैं। और जो सोर्स है, सोर्स का जो फुल फॉर्म बात करें तो severe acute respiratory severe acute respiratory respiratory syndrome है, इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में।
उत्तरी मैदान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है यह विश्व का सर्वाधिक विस्तृत जलोढ़ क्षेत्र है। सेकंड है कि यह भू अभिनति गर्त में हिमालयी और प्रायद्वीपीय नदियों की निक्षेपण क्रिया द्वारा निर्मित हुआ है। तो ये दोनों हमारे स्टेटमेंट सही हैं क्योंकि ये जलोढ़ों द्वारा निर्मित हुआ है और जो गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियां हैं इन्हीं द्वारा जो लाए गए निक्षेपों के अवसादों द्वारा ये निर्मित हुआ है जो उत्तर उत्तरी मैदान है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट में फिफ्टी क्वेश्चन नंबर तो हमारा है कि विभिन्न माध्यमों में ध्वनि की गति का अवरोही क्रम में बताइए। अवरोही मतलब डिक्रीजिंग, अवरोही अवरोही मतलब बढ़ते हुए क्रम में बताना है, ठीक है, मतलब घटते हुए क्रम में बताना है, बढ़ते हुए नहीं, सॉरी, घटते हुए क्रम में बताना है, मतलब डिक्रीजिंग ऑर्डर में बताना है। तो ठोस, द्रव, गैस, तो ठोस में सबसे ज़्यादा होती है, द्रव में होती है, फिर गैस में होती है। तो हमारा ऑप्शन हो गया एक दो, नहीं नहीं नहीं, अवरोही मतलब इंक्रीजिंग ऑर्डर में बताना है यार, डिक्रीजिंग नहीं, इंक्रीजिंग ऑर्डर। अवरोही मतलब होता है इंक्रीजिंग ऑर्डर, ठीक है। तो हमारा गैस पहले आएगा, फिर द्रव आएगा, फिर ठोस आएगा, तो हमारा हो जाएगा तीन दो एक बी ऑप्शन, ठीक है। क्योंकि जो ठोस में होती है आपको देखने को मिली ये ठोस में ये देखने को मिलती है आपकी जो चाल होती है ध्वनि की, तो पाँच हज़ार नौ सौ साठ मिनट प्रति सेकेंड होती है, ठीक है, ठोस में। और अगर द्रव में बात करें तो चा एक हज़ार चार सौ अस्सी के समथिंग होती है, अस्सी प्रति मीटर सेकेंड। और अगर द्रव में बात करें तो तीन सौ चालीस के समथिंग, ठीक है, मीटर प्रति सेकेंड। तो हमारा बी ऑप्शन सही हो गया, तो ये ध्यान रख सकते हैं। तो हमने यहाँ फिफ्टी क्वेश्चन पूरे कर लिए हैं, फिफ्टी आपको कल इसका मिल जाएगा, तो आप लोग निश्चिंत रहिए इसके लिए। और पीडीएफ अगर जो आपको लोग लेना चाहते हैं तो आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ आपको कोई भी प्रॉब्लम फेस करनी नहीं पड़ेगी, आपको आराम से बहुत जल्दी ही पीडीएफ प्रोवाइड हो जाएगी। आप वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए और एक बार उसे पढ़ लीजिएगा, ताकि जो है अच्छे से आपकी अंडरस्टैंडिंग बन जाए, ठीक है, ताकि जो एग्ज़ाम में अगर आप बैठें तो वहाँ कंफर्टेबल फील करें। और देखो क्वेश्चन लगाना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि देखो पढ़ाई करने से कुछ नहीं होता है। देखो प्रीलिम्स अच्छे अच्छे को नहीं निकलता, जो दो दो बार अटैम्प्ट कर चुके होते हैं उन लोगों का प्रीलिम्स रुक जाता है यूपीएससी। तो यूपीएससी का देखो अब देखो टाइम है करो, लेकिन उसके साथ साथ टेस्ट लगाते रहो तो उसका पूरा मतलब रिवीजन होता रहता है, हमारा पूरे मतलब सिलेबस का रिवीजन होता रहता है, इसलिए टेस्ट लगाना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये देख लेना, एक दो बार देख लेना तो यही हो जाएगा। वैसे ज़्यादा बचा नहीं उसमें, थोड़ा बहुत है उसमें, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, जितना था मैंने इंपॉर्टेंट वो करा दिया आपको। और तो आज के लिए इतना ही, और अगर वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। वीडियो देखने के लिए थैंक यू, बने रहें मेरे साथ, अगले वीडियो में मिलते हैं फिर से।